प्रेंड्स वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें थैंक्यू सबसे पहले यह चीज मिलता है यह जो होता है यह जो माइक्रोवेब कप जो यह वाला प्लेट है इसके लिए बेस का काम करता है जब प्लेट गोमती है तो इसके तीन जो पहि तो इसका उपयोग हमें साओगा है चाहिए हम माइक्रोवेब करें चाहिए हम कन्वेक्शन मौड का यूज करें चाहिए मोलत यूज करें यह प्लेट हमेसा जो है यह ओवन के अंदर रहेगा यह मैं आपको बता हूंगा कैसे वा फिर यह जो आता है यह चोटा सा यह जू तो यह जो हमारा दिख रहा है पॉट यह इस्तमाल होता है कन्वेक्शन मोड में जैसे आपको कन्वेक्शन मोड में कुछ उस पर बेक करना हो तो उसका यूज कर सकते हैं तो बेसिक जो है वह हमारे ओवन के साथ आती है छलिए देख लेते हैं कि हम sana में कैसे और किस्तमाद करेंगे तो हमारा तो सब्सक्राइब करेंं का इसकी सब्सक्राइब करें छाइब यहां पर रिख़ए ऑंपी इसका यह से डोर फोलेंगे तो यह अंदर का ऐसा नजहरा होगा यह तो दीखिए हमारी जो है प्लेट जो है मूब करती है तो हम देख लेते हैं कि इसने प्लेट को कैसे थे साथ करेंगे सबसे पर्ले उसका सबसाथ रखाते हैं यह सबसे इसमें इसके काशे में जब ने लिए देख रहे हैं प्लेट के लिए OFरह गतुए आप देख रहे है यह को घुमाने के लिए होता है इसके कहार abgeसें अंबर स्टेकर मैं हैं या पर सेनों और नीच यह दो मैकरोवेब कोछ करना है लेकिने आलो में एक चापु देख सब सब कहले देखें यहां पे देख सकते हैं तो एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच मिनट का टाइम सेट कर दिया और क्लोज कर देंगे तो यहां से नीचे से यह स्टार्ट बटन है इसके दबाएंगे तो जैसे कि हम देख सकते हैं हमारा टाइमर बंद हो चुका है हम देख रहते हैं हमारा आलू पक गया कनी तो यह द आप महारे स्टेंड वह अगरा है उसके इस्तेमाल कातर करेंगे तो देखिये अगर हमें मानलीजी ग्रील करना है और बड़ा ऐटम है तो यह छोटे स्टे इस्टेंट को इस प्लेट को ऊपर हम रखके ग्रील मोड में इसका इसका इस्ते प्लेट को गुमती रहेगी वह उ लोट इटम है तो उसको हिटिंग कोई से नजदीक ही रखने के लिए नदीक बनाने के लिए हम यह वोचे वाले इस्तेट का स्तेमाल करते हैं और ऐसे अगर हमें कुछी चीजों का अग्रबेग करना जैसे पीजा वगर बनाना है तो उसके लिए हम इस प्रकार के या सबसे पहले आप देख सकते हैं यहां पे यह बटन है सबसे राइट में नीचे इस पर लिखा हुआ है स्टॉप या रिसेट तो इस बटन का इस्तमाल हम अपने किसी भी साइकल जैसे मैं लीजिए कि मैक्रोवेब कर रहा हूं तो उसको रोकने के लिए पॉस करने के लिए जाता है एक बार दबाएंगे तो पॉस्ट हो जाएगा और दो बार दबाएंगे तो साइकल रुक के लिए यह से मीजिए प्लाइगे तो एक पर बिप के आज आएगे अब इसके उपर जो है यहसारे मीनु है तो सब्ते बिदेंसे जाएक है चोपा ऊंद दबाएं वाले इस पर दिकरीक हुए तो इसको हम जाइए घ्रियल मोड के लिए होता है तो जो भी जाना को शून ह लेवल को जी तो जी सिर्फ नेक्रोवेब करेंगे तो वो की स्पावर पकाना चाहते हैं किसी किसी में टेमपरेचर्ट लिए होता है किसी में हाई-लो मेडियम ऐसे करके दिया रहता है तो इसका इस्तमाल हम मैंक्रोवेब करने के लिए यह हैता है वेट डिफ्रॉस्ट जिसमाली जी अगर आपने किसी भी चीज को फ्रीज में रखा हुआ है और वह काफी ठंडा हो गया या वह फ्रॉस्ट हो गया तो इस मोड पर हम उसको यहां बर डिफ्रॉस्ट कर सकते हैं जिससे कि वह थोड़ा सा घरम होके अपने नॉर्मल वर है यहां पर आप के से ऊपर कंवेक्शन मड लिखा हुआ है यह इसको टाइमर लगा देंगे तो यहां से हम चाहेंगे कि इतने देर बाद हमार जो है मैक्रोवेब टायंम कांट करें हमार सब्सक्किर करें रिटिय ताइमर दिया वह यह сповых को पीलिग का इस명 का है यूर्ज सब्सक्राइबन ची exactamente ऑलगा डेंस्ते हैं और हम सब्सक्राइब में पायँ गभण है। इसकेंड वहायर यहां तो ग करने मेजी तो आगा है को यहां सब्सक्राइब ऐसकेंड पाइंगे को यहां से लबा सिर्फ हो कि एक जाल्पटर नेहétais ते एक सिन्धनों पड़े दो निर करेंगे तो गणंडrah कि यहां च्णी इस हम spend आऐ तो बन जाएगा ऐसे कुछ मीनू है तो अगर आपको डिरेक्ट बनाना हो तो इनका डिरेक्ट ली यहां से इस्तमाल कर सकते हैं इसमें पहले से टाइम और टेंपरेचर वगरा भरा रहता है तो चलिए देख लेते हैं सब सब्सक्राइब कैसे करें तो हम यहां से दबाते हैं तो देखिए यहां पर पावर लेबल में पी आगे है हाई तो अगर मुझे माल देजे कि हाइट माइक्रोवेब टेंपरेचर बढाना है तो इसको राहन बेंगे और यहां से टाइम बढ़ाएंगे तो इसमें नहीं बढ़ाना है मिनट में बढ़ाना है डिरेक्टी दस मिन और माली जी अगर मैं माइक्रोवेब के लगाता हूं और लो पावरों पताना है तो फिर उसी बटन को बराओ दबाएंगे तो 90% लिखा रहा है तो यह से पावर अपका कम होता जाएगा ठीक है तो अलग-अलग खानों के लिए अलग हम पावर पे खाना पकाता है तो इस्तेमाल होता है तो बाद यहां से स्टॉप डिश्ट कर दिया तो हमरा मैक्रोवेब का प्रोग्राम को सरी ट्रोग्या तो अडिया और यह पूशेगा कितना टाइम के लिए अपको घ्रिच मुरुक्त कर दो तो हमों की यह से टाइम मिनिट में देश सकते हैं एक-एक मि भूपता जो है यहां से रोग देंगे फिर आजसे हम देख लेते हैं माइक्रो बाइक ध~!! आँ तो मैइक्रो प्लस ग्रील स्टार्ट हो जाता है तो प्रस फिल मिला दिया तो यह पूछरा कॉम्बिनेशन इक इसके कई यह पकाना है तो देंगे दो मिनट का यहां से अब देख लेते हैं वेड़ी फ्रॉस्ट यह वेड़ी फ्रॉस्ट माली यह मुझे किसी चीज को दिफ्रॉस्ट करना तो इसको दबाएंगे कितना देना है 700 ग्राम आट सो ग्राम 900 ग्राम यह किलो ग्राम कराएंगे तो लगबख 38 मिनट का टाइम होता है तो यहां से लोग दिए फिर हम देख लेक्शन यहां से कंवेक्शन श्टाट होता है जबाएंगे तो इसको दबादेंगे ते सेमा टेम्परेचर पूछेगा कितने फिटक्व करना है टिक आइंग पूछ रहा है तो देख सब सब थे कन्वेक्शन हो रहा है तो माइक्रो फिर फिर थोड़े दिर में माइक्रो वेव होगा बंदो जागा फिर कन्वेक्शन होगा तो इस टैप ये पक्ता है अब हम टाइमर देख लेते हैं यह ज़ेका टाइम पूचने लगा तरह का हमारा हमारा कंड़ाउन इस्टार्ट उगा इतनी मिनट बाद हमारा जो है पूकिंग स्टार्ट हो जाएगा उसके बाद अब हम एक्सप्रेस कूकिंग हुआ व हुआ हुआ अगर आप इसको दबाए तो यह डिरेक्ली आध्य कंटे के लिए मैग्रोवेब अपने याप इस्टार्ट हो जागा आपको इस्टार्ट बटन दगाने की जुरूत में पड़ेगे रोग दिया प्रोग्रम क्लियर गड़ दिया हुआ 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 है